सुनियें सिद्ध पीर सुर नाथ, सुनियें तर्त अगास, सुनियें दीप लो अपत ताल, सुनियें पोहो न सक्य काल, नानक पगता सदा विगास, सुनियें दूख पाप का नास हे नानक अकाल पुरिक दे नाम बेच सुर्थ जोडन बाले, पक्जना दे हिर्दे विच सदा खिडाओ बने अरंदा है, क्योंकि राप दे सिद्ध सलाथ सुनन करके, मनुखा दे दुखा दे पापा दा नास हो जानदा है अकाल पुरिक दे नाम बेच सुर्थ जोडन सद्का सदारन मनुख सिद्धा पीरा देप्तियां दे नात्थां दी पद्वी प्राप्त का लेंदे हान ते उनानुए सुझी हो जानदी है कि इस तर्तिय काश दा आस्रा और प्रवु आप ही है जो सारे दीप लोग पताल विच ब्यापक है मनुख नु मोद दा डर नहीं रहनदा पाफ मोद डर मनुख दे मानते प्रवाफ नहीं पास सकदा नोवी पोडी सुझी है इसर वर्मा इंद सुझी है मुख सलाहन मंद सुझी है जोग जुगतन पेद सुझी है सासत सिम्रत वेद नानिक पगता सदा विगास सुझी है दूख पाप का नास काल पुरिक दे नाम विच सुर्त जोडन दासत का सदारन मनुख, शिब, ब्रम्मा ते इंदर दी पद्वी ते अपड जान्दा है मन्दा मनुख वी मुहों रब्दियां सिप्ता करन लग पेंदा है सदारन बुद्वाले नूवी शिरीर, विचलियां, गुंचिया, गल्ला, पाव, अखा, कानजीव, आदक इंदरियां दे, चालियां दे, विकार, आदिका, वल, दोड, पाज के, पेज दा पता लग जान्दा है अकाल पुरिक दे नाम वीच सुर्थ जोडन दा सदका प्रभु मिलापती जुगती दी समझ पै जान्दी है शास्त्रा ते बेद्दा दी असलियत समझ आ जान्दी है कि ये तार्मिक पुस्त का की हन हे नानक अकाल पुरिक दे नाम विच सुर्त जोडन वाले पक्जनादे हिर्दे विच सदा खिडाओ बने अरेंदा है क्योंकि रापदी सित स्लाह सुनन करके मनुक दे दुखां ते पापा दा नाश हो जानदा है दसमी पोड़ी सुनिये सासंतोख गियान सुनिये अटसरट का इश्नान सुनिये पड़पड़पा वहमान सुनिये लाग्य सहज त्यान नानक पगता सदा विगास सुनिये दुख पाप का नास प्रवु दे नाम बेच सुर्थ जोडन नाल हिर्दे विच लोडवन्दा दी सेवा करन्दा स्वा संतोख ते प्रकाश प्रकट हो जानदा है मानो अटसर तीरत दा इश्नान ही हो गया जो सतकार मनुक बिद्यापड के प्राप्त कर देहन ओ पकज नानु अकालपुरिक दे नाम बेच जुड़के सहज ही मिल जानदा है नाम बेच सुर्थ जोडन दा सतका सहज वस्ता पाव और डोलता विच चित दी बृत्ती टिक जानदी है ये नानक अकालपुरिक दे नाम बेच सुर्थ जोडन वाले पकज नान दे हिर्दे वीच सदा खिटाओ वनिया रहन्दा है क्योंकि अकालपुरिक दे सित स्लासुर नाल मनुक दे दुखां दे पापा दा नाश हो जान्दा है सुनिये सरा गुड़ा के गाह सुनिये सेख पीर पात साह सुनिये अंदे पावे राह सुनिये हाथ वैस गाह नानक पगता सदा विगास सुनिये दुख पाप का नाश अर्थ प्रवु दे नाम पेच सुरत जोड़न सदका सिदारन मनुक वेयंत बुणा दी सुजवाले हो जान्दे हान नाम पेच सुरत जोड़न सदका सिदारन मनुक शेक पीर दे पाश्रा दी पदवी प्राप्त कर लेंदे हान ए नाम सुनन दी ही बरकत है कि अन्ने ग्यान हीन मनुख भी अकाल पुरिखनू मिलन दा राह लवलेंदे हैं अकाल पुरिख दी नाम बिच जुडन दा सदका ए डूंगे संसार समुंदर दी असले समझ आजान दी है हे नानिक अकाल पुरिख दी नाम बिच सुर्थ जोडन बाले पगज नान दे हिर्दे विच सदा खिडाओ बने अरेंदा है क्योंकि अकाल पुरिख दा नाम सुनन नाल मनुख दे दुखां दे पापा दा नाश हो जान्दा है साथ सिंगेची हुन आपा सुनिये वाली पोडियान नू जो भी समुच्ची सिख्या है ओ देखांगे साथ सिंगेची सुनिये वालीयां चार पोडियंदा समुच्चा पाप एह है कि जे असी वानी नू चंगी तर सुनिये तर असी अपनी जीवन विच बहुत उच्चियां अवस्तामा तक पहुंच सकते हैं जिमे की वानी नू सुनके सिद्धा पीरा देख्यां वाली अवस्ता तक अपड़ जन्दा है तीके जी सुनिये दिये चार पोडियां विच हेट लिखिये पंगती चार वारी आई है कि नानिक पक दा सदा विकास सुनिये दूख पाप का नास उपर लिखी पंगती दा सिदारन शब्दा विच मतलब एए हा कि अकालपुर्क दे नाम विच सुथ जोडन बाले पगजना दे हिर्दे विच सदा खिडाओ वनिया रहन्दा है क्यूंकि परमात्मा दे सिद्धिसला सुनन करके मनुक दे दुखां दे पापा दा नास शो जानले परोई हैँ हिन सवाल एव पैंदा हुंदा है कि अची सालों थो पाठ कर रहा है पर तामी खिजदे सादा मन बहुत सैड रहनदा है आते सादे हेर्द विच खडाओ क्यूं नहीं वन्दा आते सादी दुखां ते पापा दरास क्यूं नहीं हुंदा इस ता मुडला गारन जो समझ विच उन्दा है वो ए है कि पाठ ता अपा रसना नाल बोहत कर रहे हैं पर अपने किते पाठ नो असी सुन नहीं रहे ए पाठ असी बिचार हीन होके कैसे कदे कि तोत्ता रटनवांगू कर लें दे हैं इस बंद विच तो अड़े नाल एक कहाणी में संची कर रहे हैं एक बार एक शिकारी जंगल विच चो तोत्तियानू जाल विच पाके लेके जार्या सी जाल विच पाके तोत्ते सी गियो उन्हानू जाल विच पाके लेके जान्द सी गियो एक गुर्मुक जाल विच फसी होये तोत्यानु देख देहां उनना दे मन विच उन्दाए कि ए शिकारी इनन तोत्यानु 25 विच पाकी कैद कर लवेगा ते अलागला करके बेच देवेगा क्योंना में इनन सारे तोत्यानु खरीद के लेजामा ते इस शिकारी कोड़ो इनानू अजाद करवा देमा उग गुर्मुक शिकारी कोड़ो सारे तोत्य खरीद लेंदे हन तोत्यानू ओ अपने गार लेके होंदे हन अति रोज उनानू चोगाप होंदे हन तोत्यानू रोज ही ओ एक सबक जाद करोंदे हन कि शिकारी आएगा, जाल विशाएगा, चुगा पाएगा, पर चोग नहीं, चुगनी नहीं ते फास जामागे केंदे या उननों ए सबक सकोंदे है कि शिकारी आएगा, जाल विशाएगा, चुगा पाएगा, पर चोग नहीं, चुगनी नहीं ते फास जामागे शब्द जाद करोंदे करोंदे एक दो महिने बीद जान्दे हन वो तोत्य नो ही सगांदे है ते सारे तोत्य नो जो सबक हुनदा है वो जाद हो जान्दा है कि शिकारी आएगा, जाल भी शाएगा, चोगा पाएगा पर असी फसना नहीं ठीक है जी, गुर्मुख सोच दे हैं कि हुन इना ने एग सबक जाद कर लिया है ते हुन एग जादी नाल जंगल भीच रह सक दे हन हुन एहे किसे भी शिकारी दे जाल भीच नहीं फसनगे गुर्मुख सारे ही तोत्य नो जंगल भीच शाड़ उन्दे हन उनु तो तोते गुर्मुख्या बलों सिखाया हुया सवक भी बोल्दे रहने हने एकवरण शिकारी वंदा है साधी वी हालत इनतोत्यां बरगी ही है पहले गाल की पाट कर्न लग्या असी बाने नू सुनदे ने दुजी गाल ए आ की सुन के समझ दे ने ते ना ही विचार देया तीजी गाल ए आ की विचार नो समझ के जीवन विच को मौन दे ने ठीक है ची, बहुत डुंगी गला कि पहला तस आनू जो उसी पाठ कर दिया बिल्कुल चंगी तर सुनना चाहिदा है उन्हों सम्झना चाहिदा उन्हों विचार करने चाहिदिया तो उस दो बास आनू अपनी लाहिव विच अजमानी चाहिदिया चीज दुखा पापा दानाज उस दिन होना शुरू हो जावेगा जिस दिन तो असी बाणी देव देश नू सुर्थ जोड के सुनना समझना ते विचारना ते अपनी जीवन विच उन्हों ऐस प्रैक्टिकल यूज करूंगे ठीक है ची, सिक पाठ ता करदा है पर मन दी गैर हाजर सिक दी जुवान ता पाठ पढ़ दिया पर मन होर होर कमा वाले पास से चला जानता है इस स्वन्द विच सानू शिर्गु नानिक तीप ची निवाज पढ़न वाली साखी हमेशा जाद रखनी चाहिए कि सफा नंबर 139 ते दिती गई है इस साखी तो एही सिख्या मिल दिया कि जिकर पाठ करन लगया मन दी गैर हाजरी है ता पूरन दोरते लाफ नहीं होंदा उन सवाल एह पहता होंदा है कि की तरीका है जिसना नों मन पढ़ होए जो सी पाठ पढ़ देया उन्नों सुनना शुरू कार देवे ठीक है जी इस वन्द विच गुर्मक प्यारे पंत र सुनन दी जाच आ जाएगी इस जुकता है कि पाठ करन लगया मन नों पुछना है कि तू मानी सुन लिया है मानी नों कि तू मानी नों सुन लिया है पुछना है ठीक है जी अगर मानने उन पंकती नहीं सुनी ता सिख हों पंकती उन्नी दियर तक वार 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 पड़ी जा पहार वार बोलना है ठीक है जी जात्यक साथ मन 100% नहीं सुन दाया ठीक है जी ता तक शी वार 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 बोलना है ठीक है जी अगली पंक्ती ओधो ही पड़ी जावे जातक मन पिछली पंक्ती नो सुनके समझ के विचार कार लेवे गुर्दे पिता ची किरपा जी सदका सानू एव्यास पक जावे ता मननो सुनन दी आदत पैज जावेगे अब हमेशा जाद रखे कि वाणी क्यों पढ़नी है सुनन ले वाणी क्यों सुनननी है समझन ले वाणी क्यों समझनी है विचारन ले वाणी क्यों विजारनी है कमोन ले ठीके जी बार में पोड़ी सास सगे जी आपा स्टार्ट कर देया मनने की गत कही न जाए जे को कहे पिछे पच्चताए कागद कलम न लिखन हार मनने काव करन विचार ऐसा नाम न रंजन हो है जे को मन जाने मन कोए ओ मनुक दी उच्ची आत्म कवस्ता दसी नहीं जा सक दी जिसने अकाल पुर्क दी नाम नू मन लेया है पाव जिसती लगण नाम विच लग गई है जे कोई मनुक ब्यान करके वी ता ओ पिच्चो पश्चतोंदा है कि मैं होच्छा जतन कीता है मनुक राल के नाम विच पतीजी होए दी आत्म कवस्ता दा अंदाज्जा लांदेहान पर कागज दे कलम नाल कोई मनुक लिखन दे समराथ नहीं या के कालपुर्क की या कालपुर्क दा नाम बहुत उच्चा है ते माया दे परवावतों परे है इस विच जुडन बाला भी उच्ची आत्म कवस्ता वाला हो जान्दा है पर एक आलता ही समझ विच उंदी है जे कोई मनुक अपने अंदर लगन लागे वेखे मन्य सुर्थ होवे मन बुद्ध मन्य सगलपवन की सुद्ध मन्य मुहों चोटा ना खाहे मन्य जमके साथ न जाए ऐसा नाम निरंजन होहे जे को मन जाने मन कोई जे मनुक दे मन विच प्रवु दे नाम दी लगन लग जावे ता उस दी सुर्थ उच्ची हो जान्दी है उस दे मन विच जागरत आ जान्दी है पाव माया विच सुद्धा मन जाग पेंदा है सारे पबना दी उसनू सोची हो जान्दी है कि हर्था प्रवु ब्यापक है अते जमानाल उस्ता वा नहीं पेंदा वो जनम मरंदे गेड विच्चो बच जान्दा है अकाल पुरक दा नाम जो माया दे परवावतो परे है इड़ा उच्चा है कि इस विच जूणन वाला वी उच्ची आत्मक वस्ता वाला हो जान्दा है पर एग आलता ही समझ विच उन्दी है जे कोई मनुक अपने मान विच हरी नाम दी लगन पैदा कर लवे मन्य मारिग ठाक न पाहे मन्य पातस्यो परगट जाए मन्य मगना चल्लै पंत मन्य तर्म सेती सनवंद ऐसा नाम निरंजन हो है जे को मन जान है मन कोई जी मनुक अपन नाम विच पती जाए तजिन्दकी दे सफर विच विकारा आधिक दी कोई भी रोक नहीं पैदी उस संसार विच शोबा खाटके इज्जित नाल जान्दा है उस मनुक अपन तर्म नाल सिद्धा जोडवन जान्दा है ओ फिर दुनिया दे बक्खो वक्रे मजबा दे दसे रस्तेयां दे नहीं दुर्दा गाल पुरिक दा नाम जो माया दे प्रवाफतो परे है एड़ा उच्चा है कि इस विच जुड़न बाड़ा वी उच्ची आत्मक वस्ता बाड़ा हो जान्दा है पर एगल ताही समझ विच ओंदी है जे कोई मनुक अपने मन विच हर नाम दी लगन पैदा कर लवे मन्ने पावे मोकदवार मन्ने परवार ऐसा दार मन्ने तरा तरै गुर सिख मन्ने नानक पवे न पिख ऐसा नाम निरंजन हो है जे को मन जाने मन कोई जे मन विच प्रवुदे नाम दी लगन लग जाए ता मनुक कूड तो खलासी पाणदा रा लव लेंदे हन एहोजिया मनुक अपने परिवार नुवी अकाल पुरिक दी टेक दृड़ करोंदा है नाम बिख मन पतीजन करके ही सत्गुरु आप पी संसार सागर तो पार लग जानता है ते सिखानू पार लगनता है नाम बिख मन जूडन करके ही नानक मनुक तीर तीर दी मुठाजी ने कारदे फरदे अखेली दो पंक्तियां दे अर्थ उपर हो जुके हन साथ संगे ची मने दे मने बेले लाद दे लादा सी बहुत दियान रखना है ठीके ची हन साथ संगे ची मने दी पोड़्यां दी सुमुची सिख्या की आपा देख देया मने दा पाव है मन्ने हुए मनुखता ठीक है जी मन्ने दा पावे किसी मान लिए ठीक है मन्ने दिया कुल चार पोडियां हान मन्ने दी पहली पोडि विच उना गुर्ण सिख्ण दी वस्ता दा जिकर किताया जिनाने गुरु दी सिख्ण नू मान के अपने जीवन नू उसे उन्सार टालिया है जदकी मन्ने दियां बाकी तिर बोडियां विच ए दस्या गया है कि जैसे गुरू दी सिख्या नो मन लेए तो साधे जीवन विच किस-किस तरह दी तब दिली आएगी असल मायने विच उदो ही सिख्या आड़ा है जदो की गुरू दी गालूं माने के अपने जीवन विच उतार लेंदा है पंचम पिता तांतां शिर्गुरु अर्जन देवची ने सिख दिया निशानिया दस्ते होया फरमाया है कि सेवक दी सब तो पहली निशानिया कि यू आज्याकारी हुन्दा है अग्याकारी पुझारी होंदाया, मान पिछे लगण वाला नहीं होंदाया इस मान्ध विच फर्माना ठाकुर का सेवक आग्याकारी, ठाकुर का सेवक सदा पुझारी अगर असी सिख द्यास नू बिचार देयां एग आल स्पष्ट तोड़ते सामने हुन दिया कि उन्हा सिखा नू सदकार मिलेया है जिना ने गुरु दी गाल नू माल लेया है जिमे की पाई लेना जी ठीके जी उन्हाने शिर्गुनाने देवजी द्वारा लेयां गियां जो भी प्रिख्या सिगी गुरु जी दी काल हंडर परसेंट मननी उदारन वजो गंदे पाणी विच्चो को टोरा कड़ना चिककर डाल परियां कादियां पंडा सेर्थे चुकना तरमशाला विच्चो मोई होई चुही चुक के बाहर सुटना स्याल दी रुत्ते रातनू ठडडी होई कांदनू दवारा उसारना ठीके जी स्याल दी रुत्ते अद्धी रातनू वस्तर तो अंदा हुकम होया सिगा राविश्नान दी वारता जिस वेले वार्दे मी विच पाई लेणा जी गुरु जी दे वस्तर नू हिक नालाई वैठेरे रात वेले ए प्रशन करना की दसो कितनी रात गुजर गई मुर्दा खान दा हुको मनना आदी सासंग जी पाई लेडा जी न सारियां प्रिक्ख्या विचो गुरु जी दी गाल नू मनन करके पास होए ते ताही शिर्गु नानिक देवची ने उना नू पाई लेडा तो गुरु अंगत पाफ शरीर दा हिस्सा कहके सतकार्या गुरु अमर्दास ची ने भी करड़ी कालना काल दे हुए बारा साल लगातार अनथक सेवा किती गुरु जी दे सारे वचना नू मनन्या आते गुरु अंगत देवची दा रूप होगे सान ठीके ची सासेंगे ची इमें ही आपा मनना आया सासेंगे ची ए उस जमाने दी गाला एक गल संची गरांगी जद मुवाय ज़े टेलेफोन नहीं होंदे सी उस वक्त एक भ्यक्ती किसी हिल स्टेशन दे गया होया सी उत्ते एकदम ठंड बहुत बाद गी इसलिए उसने अपने दोननों वेटियानों चिठी बेजी कि मैंनों गरम कपड़े जल्दी तो जल्दी पिजवा देवो क्योंकि एकदम ठंड बहुत बाद गी है इक वेटिन पिता ने उड़ी करन तो बाद दूजी वेटे नूँ चिठी पेजी कि मैंनों गरम कपड़े दी जरूरता है जल्दी कपड़े पेज देओ दूजी बेटने चिठी मिल दे सारी अपने पिता दी गालनों मन दे होये उसी वक्त कपड़े पेज दे जदो उना दा पिता अधि किन्ना संभाल के रख्या होया है ता उस दे पिता ने किया कि की फैदा चिठी नू संभाल के रखन दा जे तू उस विच जो लिख्या सी उस दे अमली नहीं किता ठीके ची सास सिंगे ची सनू मननाया कोई भी गाला ठीके ची जेडे सिख गुरुदी गालनों सुन के मान देनी उस वारे गुर्वानी विच परमाना सलाम जवाव दो में करे मुड़े कुथा जाए नानिक दोवे कूडिया थाई नकाई पाई सास सिंगे ची आंग 444 दे विराजमान है इस दा अर्थ है जो मनुख अपने मालक प्रभू दे हुकम अगे सिर्थानी बोंदाया मत्था ठेकदाया पर उस दे किते हुकम दा मनन नहीं कारदा ओ मालक दी रजा दे राव दे तुरन तो उका ही रह जानदाया हे नानिक अजे ही मनुख दा सिर्णी बोंदा अते हुकम ना मनन ना दो में ये चूटे हान अते इना दोहां विच्चो कोई गालवी मालक दे दार्थे कबूल नहीं हंदे जासंग जी खोर फर्माना सो सिक्स का वंदभ है पाई जे गुर के पाने विच आवे अपने पाने जो चल्ले पाई दे शड़ चोटा खावे पंच परवान पंच परदान पंचे पावे धर्गय मान पंचे सोह दराजान पंचा का गुर एक त्यान जे को कह कर विचार करते कह कर ने नहीं समार तोल तरम देया का पूत संतोख था प्रक्या जिन सूत जे को बुझ्जै हो वै सच्यार तवलै उपर के ता पार तरती होर परै होर होर तिस्ते पार तलै कमन जोर जी चात नंगा के नाम सबना लिख्या बुडिक लाम एह लेखा लिख जाने को हे लेखा लिख्या केता होए केता तान सवाल है रूप केती दात जाने कोन कूत कीता पसाहो एकोक वाहो दिस्ते होए लख दरिया हो कुदरत कवन कहा विचार बार्याना जावा एक बार जोतत पावैसाई पलिकार तो सदा सलामत निरंकार जिना मनुखान दी सुर्थ नाम विच जुड़ी रहती है ते जिना दे अंदर प्रभु बास्ते लगण बन जान्दी है ओ मनुख इत्थे चाक्त विच मन्ने पर मन्ने रहती हैं आते सवदे आगू हुंदे हैं अकाल पुर्ख दी दरगाह विच ओ पांच जन ही आदर पांदे हैं राज दरवारा विच भी ओ पांच जन ही सोवदे हैं इना पांच जना दी सुर्थ निशाना केवल एक गुरु ही है पाफ इना दी सुर्थ गुर्शवद विच ही रहती है गुर्शवद विच जुड़ रेडा ही इना दा असल निशाना है पर गुर शब्द विच जुडे रेड़ दा सिठा ए नहीं निकल सकता कि कोई मनुख प्रभु दी रची स्रिष्टी दा अंत पाज सके ठीके जी अकाल पुर्ग दी कुद्र दा कोई लेखा नी पाव अंत नहीं पैस सकता पामे कोई कथन क करके वेखे थे विचार कर लवे पर मातमा दे उस दी कुजरत दा अंत लबना मनुख दी चिंद की दा मनौरत नहीं हो सकता अकाल पुर्ग दा तारम रूपी जो निएमा उबल्द है जो स्रिष्टी नूं काइम रख रिया है ये तारम दया दा पुत्तर है पाव अकाल का रखन लेई तारम रूप नियम बना दिता है एंज तारम ने अपनी मर्यादा उनसार संतोक नू जनम दे दिता है जे कोई मनुख इस उपर दसी विचार समझ लेवे ता ओ इस जोग हो जानता है कि उसते अंदर अकाल पुरिक दा प्रिकाश हो जावे नही ता ख्यालता करो कि बल्द उत्ते तर्ती दा कितना कवियंत पार है ओ विचारा इतने पार नू चुक कि में सकदा है तूजी विचार हो रहे कि जे तर्ती दे हेट बल्द है ओ बल्द नू सहारा देन ले हेट होर तर्ती होई ठीक है जी उस तर्ती दे हेट होर बल्द उस तो हेटा तर्ती हो पिर हो और बल्द हो जादा इससे तरह खीरले बल्तों पार सहारले उस दे हिट किना असर होवेगा। स्टिस्टे विच कई जात्तां दे कई किस्मा दे यते कई नावा दे जीवहन। इना सबना दे मत्थे एक तार चल दी है कलम नाड अकाल पुरक दी कुद्रता लेखा लिख्या है पर कोई विरला मनुख ये लेख्या लिखना जानदा है पाप पर मात्मा दी कुद्रता अंत कोई भी जीव नहीं पा सकदा जे लेख्या लिख्या भी जाए तहीं कि लेखा किड्डा बड़ा हो जाए अकाल पुरक दा बेयंत बल है बेयंत सुन्दर सुरूप है बेयंत उसती दात है इस दा कोण दाज जला सकदा है अकाल पुरक ने अपने होकम नाल सारा संसार बना देता उस होकम नाल ही जिनकी दे लेखा दर्या बन गए सो मेरी की ताक गता है कि मैं करतार दी कुद्रत दी विचार कर सका। ही अकाल पुरिक मैता तेरी उत्तों एक बारी भी सदकी होन जो गानी है। पाव मेरी हस्ती भी बहुत ही तूच है, बहुत ही नीच है। ये निरंकाल तू सदा अटालरेन वाला है, जो तैननू चंगा लगदा है, ओ काम पला है, पाव तेरी रजा विच रहना ही ठीक है। उस विले आम लोका ने ए मिथ्या होया सी की असाड़ी तर्ती नू एक बोल्द ने चुक्या होया है, बिस साल लेके सत्गुर जी दी निथेपी कारदेहान। ठीक है जी, चाज संगे जी, हुन आप सोल में पोड़ी दी सिख्या पारे, विचार करांगे, पहली सिख्या है, पंच परवान, पंच परदान, पंचे पावह दर गहमान, पंचे सोख दर राजान, पंचा कागुर एक त्यान, पंच दा अक्री अर्थ है श्रेष्ट, ठीक नाम सुन के, मान के जीवन विच उतार लेया है, ति इना पंचा दी एक निशानी बड़ी बिलखण है, कि उनना दा हर वेले त्यान, एक अकाल पूर्थ विच रहन दाया, इस्तो असी ये सिख्या लेड़े है, कि अगर असी अपनी जीवन विच पाँच दी पदवी दे प नाम देव जी, उननने उचारिया है, आणि ले कागद काटीले गुड़ी आकास, मद्दे पर्मी अले, पंच जनास यो बात बत हुआ, चीत सो डोरी राखी अले, इस दा अर्थ है, हेत्रि लोचन, पेक, मुंडा कागज ले हुन्दा है, उसती गुड़ी बन हुन्दा है, ते गुड़ी नू असमान विच दून्दा है, जी में जहाज बन हुन्दी है, ठीके जी, साथिया नल गपपा भी मारी जन्दा है, पर उस दा मन, जो डोर इसनों असी पतांग भी समझ सकते है, ठीके जी, में पतांग उदा त्यान- सारा उदे बल है, उनने गलादा करते है, अपने फ्रेंट्स ना बल जो दा फोकस हुन्दा है, इसनों होन्दा है, ह scans фамиरी एक जो पतांग काश अकतना जावे ही एद्दा है ना, सासे गची ये 972 अगर अपने जीवन वीच अपना लिये तो सारे काम कार कर दे हो एवी साड़ी जो सुर्था उपर मेशे वीच जुड़ी रहेगी ठीके जी ते असी वी पांच दी पद्वीदे पहुंच सकते या दूजी जी क्या साथ संग जी सानुए मिल दिया जे को कहे करे विचार करते क करने नहीं समार कोई बंदा पावे पांच भी बन जावे ता ओ अकाल पुरिक दा अंत पासक दाया इस ता जवाब गुरु साइब दे जो पंग दिया ठीके जी काल पुरिक दा अंत पोना बहुत ही बड़ी ते बहुत ही दूर दी गाला असी उस ती जो रची कुदर दा उ पुरिक चा उससी रची रचना दा अंत पोन दा जतन नहीं करना क्योंकि जब जी साहिब इच अग्ये जाके गुरु साहिब जी जो चोमी पड़िया इस घाल नू दुरुड क्रों दिया कि अंत कारण कित्ते बिल लाए तांके अंत न पाये जाए ठीके जी दीजी सिख्या सासंग जी सान मिल दिया तोल तरम देया का पूत संतोग थाप रख्या जनसुत अकाल पुरिक दा तरम रूपी जो नियमा उबल दा जो स्टिष्टी नू कायम राख रहा है इस तरम देया दा पुत्तर अते इस नू संतोग तारण कीता होया है इस तो असी ए सिख्या लेणिया की जी असी तरम दी रहाते तुर्की कुछ प्राप्ती करना जोन देया दा सानू अपने जीवन विच दो गला तारण करने पेंदिया है ओ है जी देया ते संतोग देया विच सासंग जी गुर्वाणी विच आंग तिनसु वाई ते गुर्वाणी या दुख न देही किसा जी पात स्योग कर जाब हो ते आंग एकसो शत्ती ते आट सट तीरत सगल पोन जी दया परवान जिसनो देवै दया कर सोई पुर्क सुजान ठीक है जी ते सासंग जी 878 ते गुर्वाणी या सत संतोग होवे अर्दास ता सुन सद बहाले पास युने जी तो आर्थ है कि हे पाई जी समनो के जीवन विच सत संतोग होवे अते अपने जीवनों उसने इसी मर्यादा विच टालया होवे ता अजेहा मनुक जदो प्रभू देदारती अर्दास करदा है ता प्रभू अर्दास सुनके उसनों अपने कुल बिठा लेंदा है अते पुछता है दास देनों की चाहिदा है अर्थात अजेह मनुकदी अर्दास सद्गुर जी दिर्वारते विछ परवान हो जन्दी है साथ संगर जी चोथी सिक्या सनु मिल दिया बार्या न जवा एक बार जोतद पावै साही बलिकार तुसदा सलामत निरंकार गुर्णारिक साहीब जी ने उपर लिख्या पंक्तिया जब जी साविच एक वार ने दो वार ने बलकि चार वार दर्ज गीताया कि सनु एद्रिड हो जावे कि यसी काल पुरुकतों एक वार भी बारे नहीं जा सकते जो कुछ हो रहा है उस दे हुकम भी ची हो रहा है अते सिखने हुकम रजाई चलना नानक लिख्या नार ठीक है जी इस दे अकोर्डिंग अपना जो जीवना उस चार बनानाया साह सिंगे जी हुन आपपा स्तार मी पोड़ी दिखांगे संक जाप संक पाउ संक पूजा संक तपताउ संक गरंत मुकवेद पाठ संक जोगमन रहे उदास संक पगत गुण ज्यान विचार संक सतीय संक दतार संक सूर मोह पकसार संक मोन लिवलाय तार गुद्रत कवन कहा विचार वार्यान जावा एक बार जोतद पावै साही पलिकार तू सदा सलामत निरंकार सासंग जी इस्ता अर्थ है अकालपुर्ग दी रचना विच अनगेंत जीव जाप कर दे हन ब्यांत जी होना नाल प्यार दबरताओ कर रे हन के जी पूजा कर रे है अते अनगेंत ही जी तप साधना कर रे है ब्यांत जी बेद्धा अते होर तार्मिक पुस्त कांदे पाठ मून आल कर रे है जोग दे साधन करन वाले ब्यांत मनुक अपने मान विच माया वलो उप्राम रेंदे हन अकाल पुरग दे कुदरत विच अनगेंत पागत हन जो अकाल पुरग दे गुणा अते ग्यान दी विचार कार रे हन अनेका ही दानी दे दाते वने होई हन अकाल पुरग दी रचना विच ब्यांत सूर में हन जो अपने मुहों उत्ते पाव सन्मुक होके शस्टा ते वार सेंदे हन अनेका मोनी हन जो एक रस बिर्ती जोड के बैठे रहन दे हन नेरी की ताकत की करतार्दी कुदरती विचार कर सका हे अकालपुरिक मैता तेरे उत्ते एक वारी वी सद के होन जोगा नहीं है पाव मेरी हस्ती बहुत ही तोश है बहुत ही नीच है है निरंकार तो सदा अटालरेंड वाड़ा है जो तेनु चंगा लगदा है ओही कम पला है पाव तेरी रजा विच रेना ही ठीका